नमस्कार, SRPS YouTube चैनल पर आपका हार्दी कभी दंदर है आज हम लोग देखेंगे अध्याए 9 अध्याए 9 में सिर्षक दिया हुआ है प्रगीत और समाज प्रगीत और समाज जो एन्नी बंध है इसका लेखा के नामवर सिंग है इसका लेखा कौन है नामवर सिंग इनका नाम क्या है नामवर सिंग तो प्रगीत और समाज के लेखा कौन है नामवर सिंग तो चलिए इस चेप्टर का एक एक कोस्टन देख लेते हैं पहला कह रहा है कि प्रगीत और समाज निबंध किस निबंद संग्रा से लिया गया है या कौन से निबंद संग्रा से लिया गया है बाद विवाद समवाद से मतलब की बाद विचार से लिया गया है ठेक नामवर सिंग का जनम कहां हुआ था नामवर सिंग का जनम जियनपूर में हुआ था कहा हुआ था जियनपूर में नामवर सिंग की कौन सी रचना है नामवर सिंग की कौन सी रचना है प्रगीत और समाज नामवर सिंग के गुरु कौन थे नामवर सिंग के गुरु कौन थे तो हजारी पर साथ दिरिवेदी नमोर सिंग ने बिये और एमे की सिक्षा कहां से प्राप्त की तो इन्हों ने बिये और एमे के सिक्षा कहां से प्राप्त किये बिये चीव से कहां से बिये चीव से उसके बाद कहा रहा है कि प्रगीत कैसा काविया है प्रगीत कैसा काविया है प्रबंध काविया, साथ मंबर को रहा है, कि दुनिया को हाथ की तरह गरम और सुन्दर होना चाहिए, या किस कभी की कभीता काविया है, तो कौन से कभी के कभीता काविया है, तो केदार सिंग, कौन है, केदार सिंग, अचारे राम चंदर सुकल के काविया सिधान्द का अध क कविता के रचयिता कौन है मुक्तीबोध कौन है मुक्तीबोध सच्चे अर्थों में प्रगीता मक्ता का अधार क्या है समाज के वhesia बेगती समाज के वेडिगती पर किसने या उसतसागर के पार एका कीपन मानवर सिंग को कभिता के नए परतिमान मानवर्थ सिंग को कविता के नए परतिमान परसाहित्य अकेडमी पुरसकार कब मिला तो इनको पुरसकार कब मिला था तो 171 इसबी में तन गई रिड किसकी कविता है तो किनका नगा अर्जुन का यह नहीं नगा अर्जुन का नामवर्थ सिंग अनैश सतर में किस विशो विदाले में हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर प्रोफेसर के रूप में निक्त हुए थे तो जोदपूर विशो विदाले दूसरी परमपरा की खौज किसकी रचना है नामवर शींग निमलिकित में कौन परलाएग की छाया के कभी है कौन परलाए की छाया के कभी है जैसंकर परसाद जैसंकर तुलसी दास के रचाईता कौन है तुलसी दास के रचाईता कौन है सुरेकान त्रिपाठी निराला सुरेकान त्रिपाठी निराला तुलसी दास पर भी लिके हुए है कवीता कवीता के लिए प्रतिमान के लेखक है कवीता के लिए प्रतिमान कवीता के लिए प्रतिमान के लेखक देखिए इकवीता के सिर्शक है ठीक तो इसके लेखा के कौन है तो नामोर सिंग बाज की दाड में आदमी का खून लग चुका या किस कभीता की पंक्ती है तो तय हो यही था मैं तुम लोगों से दूर हूँ किस की कभीता है मुक्ती बोद के नामोर सिंग का जनम कब हुआ नामोर सिंग का जनम 28 जुलाई 1927 को हुआ कौन सी पुष्थक नामोर सिंग की है कौन सी पुष्थक नामोर सिंग की है पृत्वी राज रासो की भासा उसके बाद कर रहा है कौन सी पुष्थक नामवर सिंग की नहीं है तो इस में से दोबारा कोशन आ चुका है कि कौन सी पुष्थक नामवर सिंग की नहीं है तो तिर्ची कौन सी पुष्थक नामवर सिंग की नहीं है तिर्ची राम की सक्ति पुजा किसकी कविता है राम की सक्ति पुजा के कौन लेखक है तो इनके लेखक कौन है तो निराला जी कौन है निराला जी प्रगीत और समाज के लेखक तो इतो आया था नामोर सिंग कौन है नामोर सिंग नामोर सिंग द्वारा लिखित परगीत और समाज क्या है एक निबंध है नामोर सिंग को किस कृती पर साहितिक अकाद में प्रशकार प्राप्त हुआ तो कौन से चीज लिखेते इनको मिला हुआ था कभीता के नए परतिमान कभीता के नए परतिमान जो कभीता लिखे थे इनी पर इनको प्रसकार मिला था नामोर सिंग प्रधान संपादक थे किस चीज के संपादक थे तो यह अलोचना क्या अलोचना के कमयनी के कभी कौन है तो प्रसाद लीरिक का प्रयाय है लीरिक लीरिक के प्रयाय क्या है प्रगीत